कोरिया जंग कोरिया जंग के आर्मीज हम केवल खबर नहीं सच दिखाते खानपुर थाना छेत्र के गाउं का नौन में जहरीले कितनाशक के छिरकाओं से एक दर्जन से भी अधिक पक्षियों की मौध हो गई ग्रामीजों का आरोप है कि एक किसान द्वारा गेहूं की फसल होने के दौरान जहरीले कितना शक मिलने के कारण पक्षियों की मौध हो गई है नत पक्षियों में लगभग आदा दर्जन राष्ट्री पक्षि मोड भी शामिल है कन्नोन इस सिर्फ एक खेत में एक दर्जन से अधिक पक्षियों की मौध की सूचना से फूरे गाउं में हलचल मच गई इस्थानी निवासियों के जाकर देखने पर मौके पर मोड कबूतर पोवा आधी पक्षि जमीन पर पड़े दिखाई दिये इसके बाद ग्रामिलों दुआरा आसपास भी जाकर देखने के बाद कुछ और पक्षि जमीन पर पड़े दिखाई दिये ग्रामिलों को खेत के पास ही खेती में प्रियोग होने वाली एक बहुत जहरीली कितनाशक की खाली बोतल भी बरामद हुई जिसके बाद मौके पर मौजूद ग्रामिलों ने इसे कितनाशक से पक्षियों की मौत होने का दावा किया प्रामिलों ने खेत के पास ही कुछ हिस्सा खुदा हुआ देखकर छान बीन की तो गड़्डा खोद कर दबाए गए आधा दर्जल से भी जाना अजिक म्रत पक्षि पाए गए और ठाना खानपुर और तहसिल स्याना और जो हमारा पिन कोड है बीच चोटी जीरो पांच है पर जो भी कारवाई है